दोस्तों नमस्कार, मैं हूं दीपक और आप देख रहे हैं edubagicha। तो दोस्तों, हम लोगों ने पिछले क्लास में देखा था ब्लड के बारे में। आज हम लोग देखेंगे ब्लड के क्लॉटिंग से रिलेटेड, यानी ब्लड क्लॉट कैसे करता है। अगर ये ब्लड क्लॉट करता है तो बॉडी में अंदर अगर करता है तो उसके क्या फ़ायदे हैं और क्या नुकसान हैं, बाहर करता है तो उसके क्या फ़ायदे नुकसान हैं, आज इसके बारे में हम चर्चा करेंगे। तो देखिए, फर्स्ट ऑफ ऑल हम देखेंगे कि ये Clotting of Blood, ये Clotting of Blood जो है ये जिस थ्योरी और जिस प्रोसेस के अकॉर्डिंग होता है उसको cascade process या कैस्केड थ्योरी या कोagulation थ्योरी भी कहते हैं। It takes four minute approx, लेकिन इसको अगर देखा जाए तो दो से लेकर आठ मिनट तक का समय लेता है क्लॉट करने में। जैसे bleeding time one to three minute है, एक से तीन मिनट तक ब्लीडिंग टाइम है, जबकि क्लॉटिंग टाइम दो से आठ मिनट होता है। इसको अगर एवरेज लिया जाए तो इसको हम लोग लगभग चार मिनट ले सकते हैं, ठीक है। तो क्लॉटिंग टाइम में कितना, ये cascading process जो है ये पूरा होने में कितना समय लगता है, लगभग चार मिनट, या इसको ऐसा देखें तो दो से लेकर आठ मिनट तक का समय लगता है। इसमें देखिए सबसे पहले होता क्या है, ब्लड के क्लॉटिंग में सबसे इम्पोर्टेंट रोल अगर कोई अदा करता है तो वो होता है PLATELETS. PLATELETS को हम लोग बायोलॉजिकल टर्म में thrombocyte कहते हैं, ठीक है। तो ये thrombocyte जैसे बॉडी में कट होता है कहीं भी, तो कटने के साथ उसमें एटमॉस्फेयर में एयर बहुत है तो एयर उसके अंदर जाएगा। तो जैसे ही एयर जाएगा ये thrombocyte एयर के संपर्क में आएगा और दोनों मिलकर बना देगा thramboplastin. ये एक एंजाइम का काम करता है, ये thramboplastin बना देगा। कौन? PLATELETS. अगर एयर के संपर्क में आया तो वो तुरंत thramboplastin बना देगा। और यही thramboplastin जब बॉडी के अंदर के calsium, जो कि हमको पता है कि बोन्स जो है calsium से मिलके बने होते हैं, तो ये calsium जो है thramboplastin calsium से मिलकर और तुरंत तुरंत Prothombin, जो बॉडी में एक प्रोटीन पाया जाता है, इसको एक्टिव कर देता है। जैसे Prothombin एक्टिव होता है तो ये हो जाता है thromvin का रूप ले लेता है। thromvin यहाँ एंजाइम है, Prothombin क्या है, प्रोटीन है। यानी thramboplastin calsium से संपर्क करके Prothombin को एक्टिव करता है और ज्यों ही Prothombin एक्टिव होता है तुरंत thromvin का रूप ले लेता है, जो कि एक एंजाइम का रूप है। फिर आगे थर्ड प्रोसेस में क्या होता है, ये thromvin जो है ये thromvin फाइब्रिनोजेन से मिलता है। फाइब्रिनोजेन भी एक प्रोटीन का काम करता है। फाइब्रिनोजेन भी एक प्रोटीन ही है जो Prothombin और फाइब्रिनोजेन दोनों आपस में मिलकर फाइब्रिन का निर्माण करता है। और यही फाइब्रिन जो कि जालीनुमा आकृति में, इस तरह की आकृति में होती है, जालीनुमा आकृति में, तो जालीनुमा आकृति वाली जो फाइब्रिन है यही हमारे कॉर्पल्स से, हमारे रुधिराणु से, अब रुधिराणु में RBC, WBC और PLATELETS ये तीनों होते हैं, तो इन तीनों से मिलते हैं और मिलने के बाद ब्लड को क्लॉट कर दिया जाता है। यहाँ पे PLATELETS जो है अहम भूमिका निभाता है, क्योंकि शुरुआत में PLATELETS ही एयर के संपर्क में आया तब thramboplastin का निर्माण हो पाया। करें कि इस Clotting of Blood को हम लोगों ने देखा, अब इसमें देखते हैं कि कौन-कौन सा चीज़ जो है इसमें भाग लेता है। तो सबसे पहले रुधिराणु की बात की जाए यानी कॉर्पल्स की बात की जाए तो कॉर्पल्स में सबसे ज़्यादा और सबसे अहम भूमिका निभाने वाला कौन था? Thrombocyte था, जिसको हम लोग PLATELETS बोलते हैं। तो अगर PLATELETS नहीं रहे तो Clotting of Blood नहीं हो पाएगा अच्छे ढंगों से। फिर प्रोटीन की बात की जाए तो ये प्रोटीन में हमारा दो प्रोटीन बहुत इंपॉर्टेंट है, फाइब्रिनोजेन और Prothombin. फाइब्रिनोजेन और Prothombin, ये दोनों प्रोटीन Clotting of Blood में अहम भूमिका निभाए हैं। अगर देखें कि ये फाइब्रिनोजेन और Prothombin की उत्पत्ति हुई कहाँ से, यानी कि ये कहाँ बने हैं, तो ये दोनों, ये दोनों बने हैं लीवर में, ठीक है, ये दोनों बनते हैं लीवर में। अब देखिए, अब बात करें एंजाइम की कि कौन सा एंजाइम जो है जो हमारे रक्त के थक्का बनाने में मदद करता है, तो वो है एंजाइम thromvin, ठीक है। यही thromvin हमारे एंजाइम का काम करता है जो कि ब्लड क्लॉट करने में मदद करता है। अब देखते हैं एलिमेंट के बारे में कि ये एलिमेंट कौन सा एलिमेंट है, कौन सा तत्व है जो Clotting of Blood में इम्पोर्टेंट है, तो है calsium. ये देखिए, पूछ दे कि मेटल, कौन सा मेटल है जो इस क्लॉट में अपना अहम भूमिका निभाता है, तो मेटल की बात करें तो वो भी calsium ही होगा, एलिमेंट भी calsium होगा और मेटल भी calsium ही होगा। अब विटामिन की जब बात की जाए कि कौन सी विटामिन है जो Clotting of Blood में हेल्प करता है, तब जाकर कहेंगे कि विटामिन के। और जबकि हम लोग शुरू से बचपन से ये रटते हुए आ रहे हैं, मतलब बहुत ही लोअर क्लास से ही कि विटामिन के के चलते हमारे बॉडी में ब्लड का थक्का जमता है, ठीक है। अगर विटामिन के की कमी हो गई तो ब्लड का थक्का जो है जमना वो नहीं होगा, जिसको हम लोग ही, हीमोफीलिया नामक डिजीज कहते हैं, ठीक है। तो अब बात जब हम जब पूरे तरीके से समझे तब हमको पता चला कि विटामिन तो उसमें का एक माइनर चीज़ है। जब विटामिन की बात पूछी जाए तब हम कहेंगे कि विटामिन के होगा, अदरवाइज अगर एलिमेंट की बात कह दी जाए तब calsium कहेंगे, मेटल की बात कही जाए तो calsium कहेंगे, एंजाइम की बात कही जाए तो thromvin कहेंगे, प्रोटीन की बात की जाए तो Prothombin और फाइब्रिनोजेन कहेंगे। लेकिन हम लोग शुरू से याद क्या किए हैं कि विटामिन के के चलते ब्लड का थक्का जमता है, ठीक है। अब देखिए ये जो विटामिन के के चलते हम लोग याद करके आए हैं कि रक्त का थक्का जमता है, अगर ये नहीं जमे तो उसको डिजीज बोलेंगे, और वो कौन सा डिजीज है? हीमोफीलिया डिजीज। कौन सा डिजीज है? हीमोफीलिया। ये हीमोफीलिया नामक डिजीज में क्या होता है कि अगर इस रोग से संबंधित कोई भी पेशेंट है, अगर उसका कहीं कट जाता है या कहीं घाव लग जाती है तो ब्लड रुकेगा ही नहीं, ब्लड कंटिन्यू फ्लो करते रहेगा, निकलते रहेगा ब्लो फ्लो में। तो अगर ये हीमोफीलिया नामक रोग देखा जाए तो ये मोस्टली जो है लड़कों में होता है, यानी बॉयज़ में होता है, गर्ल्स में नहीं होती है। गर्ल्स भले ही उसकी वाहक हो सकती है लेकिन होता नहीं है। लेकिन फिर भी ये सबसे पहले माना गया, एक्सेप्शन के तौर पे सबसे पहले ये देखा गया हीमोफीलिया नामक डिजीज ब्रिटेन की जो महारानी विक्टोरिया थी, उस विक्टोरिया में ये चीज़ देखा गया। विक्टोरिया महारानी में ये सबसे पहले हीमोफीलिया नामक डिजीज देखा गया। अब देखते हैं ये ब्लड ये जो है आउटर सरफेस पे, बॉडी के आउटर सरफेस पे कटता है तब जमता है, उसका प्रोसेस देखें। अगर ये सेम चीज़ इनर सरफेस, इनर पार्ट में हो जाए बॉडी के, यानी शरीर के अंदर हो जाए, तब क्या होगा? तब तो बहुत मुश्किल होगा। अगर यही चीज़ हम हृदय में यानी कि हार्ट में अगर ये चीज़ हो जाए, ब्लड जम जाए, या फिर ब्रेन में ये चीज़ हो जाए, तब क्या होता है? तो उसके लिए प्रकृति ने, नेचर ने बहुत ही मतलब एक सामंजस्य तरीके से एक सिस्टम बनाया है, जिसमें जैसे ही यहाँ फाइब्रिनोजेन और Prothombin नामक दो प्रोटीन को बनाया लीवर में ताकि वो ब्लड को जमाने का काम करे, वहीं एक और प्रोटीन Heparin नामक प्रोटीन वो भी बनाया लीवर में जो जमने नहीं देगा।
अब आइए समझते हैं कि ये हिपेरिन आखिर है क्या, इसका काम क्या है। तो ये जो हिपेरिन है ये भी एक तरह का प्रोटीन है जो कि लीवर में ही बनता है। अब ये काम क्या करता है, ये हिपेरिन अकेले ये सब पे भारी पड़ जाता है। ये जितना भी देख रहे हैं ये सब पे भारी पड़ता है अकेले हिपेरिन। हिपेरिन का हिपेरिन कहता है कि जब तक हम हैं तब तक आप ब्लड नहीं जमा सकते हैं, यानी बॉडी के अंदर जब तक हिपेरिन रहेगा बॉडी के अंदर ब्लड क्लॉट नहीं करेगा। लेकिन ज्यों ही हिपेरिन डेड होता है, अब डेड होने का देखिए हिपेरिन का सबसे बड़ा दुश्मन है एयर। सबसे बड़ा दुश्मन क्या है? एयर। जैसे बॉडी में एयर अंदर जाएगा वहाँ का हिपेरिन मर जाएगा। बॉडी में एयर इंटर किया कि हिपेरिन वहाँ का मर गया। अब जैसे हिपेरिन मर जाएगा ये सभी मिलकर ब्लड को क्या करेंगे, क्लॉट कर देंगे। ठीक है, अगर यही ब्लड का क्लॉटिंग ब्रेन में हो जाए तो चूंकि ब्रेन की नसें बहुत पतली पतली होती हैं, अगर वहाँ पे ब्लड क्लॉट करता है तो हम लोग ब्लड का जो स्पीड है, ठीक है, ब्लड का जो प्रेशर है उसको भी हम लोग जानते हैं। बीपी का ये जो प्रेशर क्या होता है, जिसको ब्लड प्रेशर कहते हैं, 120/80 होता है ना, यानी कि एक सिस्टोलिक 120 और डायस्टोलिक 80, यानी हार्ट जब पंप करके फेंकता है तो 120 के स्पीड में जाता है और जब उधर से रिटर्न होता है तो 80 के स्पीड में आता है। अब ज़रा सोचिए कि ब्रेन की नसें बहुत पतली होती है, उस नसों में अगर ये, आ, ये लोग क्या करें कि ब्लड को जमा दें, तब देखिए 120 के स्पीड से ब्लड जाएगा और 80 के स्पीड से आएगा और नसें बहुत पतली हैं, तो उस समय क्या होगा, वो नस जो है ब्रस्ट कर जाएगा, फट जाएगा। और इसी ब्रस्ट करने की घटना को हम लोग हेमरेज कहते हैं। तो ब्रेन हेमरेज सुने होंगे आप लोग। अभी आप लोग कभी सुने हैं कि आर्म हेमरेज हो गया, लेग हेमरेज हो गया? ऐसा नहीं होता है। क्यों? क्योंकि हाथ पैर की जो नसें होती है वो मोटी होती है। मोटी नसें अगर मोटी नसें के अंदर अगर जम भी जाए तो बस दर्द तक करेगा, फूल सकता है, लेकिन ब्रस्ट नहीं करेगा। लेकिन ब्रेन की नसें, हृदय की नसें, ये सब पतली होती है। ब्रेन में आ जाएगा तो हेमरेज हो जाएगा, हृदय में ऐसा घटना हो जाए तो क्या हो जाएगा, दिल का दौरा पड़ना वगैरह आप सुने होंगे, उस टाइप का हो जाएगा। अब ज़रा देखिए हाथ के समझते हैं। अगर मान लीजिए कि हाथ में मान लीजिए कोई सिरिंज से आ, कोई इंजेक्शन लगा रहा हो, तो इंजेक्शन लगाते समय आप देखे होंगे कि उसको बहुत अच्छा से उसके ऐसे ऐसे करके टोटल एयर उसमें का निकाला जाता है।
एयर निकाल कर इवन यहाँ तक कि थोड़ा सा दवा भी निकाल दिया जाए ताकि उस सिरिंज में, उस नीडल में किसी तरह का एयर मौजूद न रहे, तब उसको बॉडी के अंदर इंटर करके या तब इंजेक्ट किया जाता है। अगर ज़रा सोचिए कि एयर उसमें होता तो क्या होता, एयर होता तो उस मेडिसिन के साथ साथ एयर भी अंदर जाता। एयर अगर अंदर जाता तो अंदर जाते ही हिपेरिन को मार देता। जब हिपेरिन मर जाता तो ये सारी चीज़ें वहाँ मिलकर क्या कर देती, ब्लड को क्लॉट कर देती। अब जैसे ब्लड क्लॉट होता तो वो चीज़ फूल जाता, सूज जाता, जो दर्द करता है। अक्सर ये तो हम लोग डेली लाइफ में देख सकते हैं ऐसी घटना। तो ये चीज़ होता है हिपेरिन के साथ। तो देखिए हमारे लिए फाइब्रिनोजेन और प्रोथ्रोम्बिन जितना इम्पोर्टेंट है उतना ही इम्पोर्टेंट हमारा हिपेरिन भी है। और सिस्टम को देखिए कि ये तीनों चीज़ें, ये दोनों इसके दुश्मन हैं और ये है ना, ये तीनों चीज़ें संयोग से एक ही अंग में, एक ही ऑर्गन लीवर में बनता है, ठीक है। तो इस तरह से हम ओवरऑल क्या समझ गए, ब्लड का क्लॉटिंग समझ गए कि कैसे ब्लड क्लॉट करता है, ये cascading process है क्या, इसके होने में कितना समय लगता है, ठीक है। अब हम लोग आगे नेक्स्ट वीडियो में हम लोग तुरंत समझेंगे कि ब्लड ग्रुप क्या है, ब्लड ग्रुप हम लोग कैसे निकाल सकते हैं। हमको मतलब एक माइक्रोस्कोप चाहिए, उसके लिए हम माइक्रोस्कोप अगर रहता तो हम आप ऐसे पढ़ेंगे कि एकदम अपने घरों में सबका ब्लड ग्रुप निकाल सकते हैं, ठीक है। तो इस तरह से हम लोग पढ़ेंगे। देखिए सब बात एक तरफ, पढ़िए ऐसे कि किसी दूसरे को पढ़ा सकिए, उस कैपेसिटी अपने अंदर उतना कैपेबिलिटी लाइए, ठीक है, कैपेसिटी लाइए उसके अंदर। तो ओवरऑल हम लोग ये देख लिए। अब हम लोग नेक्स्ट चैप्टर में देखेंगे। और इस तरह से वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, दोस्तों को बोलिएगा कि वो अपने दोस्तों को शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you.